जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है सब कुछ बढ़िया होगा। और आज हम लोग बात करने वाले हैं यूपी पुलिस के टॉप 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में एक बार फिर से। ये है मॉडल पेपर पांचवा, क्योंकि इससे पहले चार मॉडल पेपर ऑलरेडी डाले जा चुके हैं। आप वीडियो को प्लेलिस्ट में देख सकते हैं और अपनी तैयारी को जांच कर सकते हैं। आइए एक बार फिर से इस बार वर्दी लेकर रहेंगे। हैशटैग में आपका स्वागत है और चलिए इस बार प्रश्नों का श्रृंखला चालू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है यहाँ पे, जो काम करना कठिन हो, वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखिए। पहला दुष्कर, दूसरा दूभर, या तीसरा कठिन, या डी असंभव। तो दोस्तों जो काम करना कठिन हो उसके लिए कहा जाता है दुष्कर। तो दोस्तों यहां पर ए ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। जिनका भी सही है लाइक कर दो वीडियो, और जिनका नहीं सही है चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ऐसी वीडियो लगातार आती रहती है। आगे बढ़ते हैं। मोक्ष की इच्छा रखने वाला क्या कहलाता है? नंबर ए कर्मठ, नंबर बी मुमुक्षु, नंबर सी उत्सुक, नंबर डी जिज्ञासु। तो यहां पर जो ऑप्शन सही हो जाएगा वो होगा बी मुमुक्षु। मोक्ष की इच्छा रखने वालों को दोस्तों हम कहते हैं मुमुक्षु। और ऐसे ही और भी शब्द हैं, जैसे है कार में संलग्न रहने वाला कर्मठ कहा जाता है, जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु होता है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बहुत मजा आएगा। अभी इससे भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन आगे मिलने वाले आपको पूरी हिंदी साहित्य से क्वेश्चन मिलेगा, डोंट वरी। अगला क्वेश्चन है, आयु में बड़े व्यक्ति को क्या कहेंगे? नंबर ए पूजनीय, नंबर बी ज्येष्ठ, या नंबर सी वरिष्ठ, या नंबर डी कनिष्ठ। तो सही विकल्प यहां पर जो हो जाएगा वो हो जाएगा नंबर बी ज्येष्ठ। जी हां दोस्तों, आयु में जो बड़े व्यक्ति होते हैं उन्हें ज्येष्ठ कहा जाता है और आपने घर पे ऐसा काफी बार सुना भी होगा। आगे बढ़ते हैं, निम्न वाक्य के किस भाग में त्रुटि है? मृत्यु के मुख में जा रहा व्यक्ति सदैव सत्य को बोलता है। नंबर ए जा रहा व्यक्ति, नंबर बी मृत्यु के मुख में, या नंबर सी बोलता है, या नंबर डी सदैव सच को। तो इसमें जो पार्ट गलत है वो है नंबर डी सदैव सच को, क्योंकि दोस्तों जो व्यक्ति मरने वाला होता है जरूरी नहीं है वो सच बोल रहा हो, हमेशा व्यक्ति सच नहीं बोलता है, इसलिए ये जो डी होगा वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस विकल्प का। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, गरीब घर के लोग का जीवन दयनीय होता है, वाक्य में रेखांकित शब्दों के वचन बदलो। यहां पर दोस्तों जो रेखांकित शब्द हैं वो है एक तो घर और दूसरा यहां पे है जीवन, और यहां पे दोनों का क्या करना है, वचन बदलना है। तो गरीब घर के जगह पे क्या होगा? पहला नंबर ए घरों और लोगों, नंबर बी घरों और लोगों, नंबर सी घरों या और लोग, नंबर डी घर या लोगों। तो यहां पर दोस्तों जो ऑप्शन सही हो जाएगा वो यहां पर हो जाएगा ए घरों और लोगों, क्योंकि यहां पर जब घरों और लोगों को ऐड करोगे तो हो जाएगा गरीब घरों के लोगों का जीवन दयनीय होता है, और ये शुद्ध वाक्य हो जाएगा। अगर जिसका जिसका सही था लाइक करे। 50 क्वेश्चन की श्रृंखला में बहुत मजा आने वाला है, आगे और भी कठिन कठिन क्वेश्चन मिलेंगे जिससे आप अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हो और हिंदी साहित्य में पूरे के पूरे अंक हासिल कर सकते हो। यूपी पुलिस के सारे के सारे क्वेश्चन ऑलरेडी किसी ना किसी यूपी पुलिस एग्जाम में एसआई एग्जाम में पूछे गए हैं, तो आप इसे पूरे ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। शिक्षक का बहुवचन होगा नंबर ए शिक्षकों, नंबर बी शिक्षिका, नंबर सी शिक्षिकाएं, या नंबर डी शिक्षकगण।
तो दोस्तों यहाँ पर जो विकल्प सही हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी शिक्षकगण। शिक्षक का बहुवचन होता है शिक्षकगण। अब यहाँ पे आप लोग गलत मत लगा दीजिएगा, आगे चलते हैं। फिसलन डॉट डॉट है, तो क्या है फिसलन? विशेषण है या क्रियापद है या भाववाचक संज्ञा है या फिर क्रिया विशेषण है? तो दोस्तों फिसलन क्या होता है? एक भाववाचक संज्ञा है, इसलिए नंबर सी का विकल्प हो जाएगा बिल्कुल राइट। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, चैनल को यार सब्सक्राइब जरूर कर लो, बहुत मेहनत करता हूं, 50 क्वेश्चन आपके लिए ढूंढता हूं ऐसा ऐसा जो निश्चित रूप से परीक्षा में पूछे जा सकते हैं और उसके पूरे के पूरे आपको अंक मिलेगा, ठीक है। डेली आएगा, आप प्लेलिस्ट में जाकर चार पांच वीडियो जो ऑलरेडी डाली गई है उसको भी हल कर सकते हो, जिससे आपके पूरे के पूरे क्वेश्चन जो है वो तैयार होते चलेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, प्रेम अनदेखी राहों की तरह ही आकर्षक होता है, वाक का काल पहचानिए। कौन सा काल है दोस्तों? तो यहां पर नंबर ए सामान्य भूतकाल है, या नंबर बी पूर्ण वर्तमान काल है, या नंबर सी सामान्य वर्तमान काल है, या नंबर डी अपूर्ण वर्तमान काल है। तो यहां पर दोस्तों जो विकल्प सी हो जाएगा वो हो जाएगा नंबर सी सामान्य वर्तमान काल है। प्रेम अनदेखी राहों की तरह ही आकर्षक होता है, इस वाक्य में समान वर्तमान काल है। और समान वर्तमान काल किसे कहते हैं? क्रिया का वह रूप जिससे क्रिया का वर्तमान समय में होना पाया जाए, सामान्य वर्तमान काल कहलाता है, जैसे माताजी भोजन बनाती हैं। अगला क्वेश्चन यहां पर आ जाता है, देख सकते हैं निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से क्रिया का सही रूप वाला विकल्प पहचानना है आपको, और दिया गया है वाक्य स्कूल बस पांच मिनट डॉट डॉट। यहां पर आपको विकल्प दिए गए हैं आना, समान भविष्यत काल। आना का यहाँ पे समान भविष्यत काल आपको पहचानना है और वही चीज लगाना है। नंबर ए है में आ गई, नंबर बी में आएगी, या नंबर सी में आके गई, या नंबर डी में आके चली गई। तो सामान्य भविष्यत काल और भविष्यत काल चूंकि मतलब भविष्य किसे कहते हैं, होने वाला काम, तो यहां पर ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी में आएगी बिल्कुल सही हो जाएगा। जब बी को यहां पे ऐड करेंगे तो पूरा वाक्य हो जाएगा स्कूल बस पा, बस पांच मिनट में आएगी, स्कूल बस पांच मिनट में आएगी, आप यहां पर देख सकते हैं। और समान भविष्य काल किसे कहते हैं वो यहां पर आप देख सकते हैं, ठीक है। अतः सम्यक पूर्ण वाक्य क्या है, सही हो जाएगा। और समान विकल्पों में क्रिया का सही रूप वाला विकल्प में आएगी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहां पर है दोस्तों, यहां पर गीतांजलि का सही संधि विच्छेद है। नंबर ए गीता धन अन्य, नंबर बी गीत धन जली, नंबर सी गीताम धन अंजलि, या नंबर डी गीत धन अंजलि। तो यहां पर दोस्तों गीतांजलि का सही संधि विच्छेद बताना है और यहां पर जो सही विकल्प हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी गीत धन अंजलि गीतांजलि। यहां पर आपको नियम भी बताया गया है कि कैसे हुआ, यह दीर्घ स्वर संधि का उदाहरण है, आपको यह भी बताया गया। यहां पे गीत में जब आप हलंत लगाएंगे तो यहां पे आ निकल आएगा और इधर भी आ है। जब समान वर्ण एक दूसरे से मिलते हैं तो वहां पे दीर्घ संधि हो जाता है, आकाश वर्णे दीर्घा। आपको सूत्र भी पता होगा, यहां पर लिखा भी गया है एक्सप्लेन करके। यदि आ आ इ ई उ ऊ तथा री के बाद वे ही स्वर ह्रस्व या दीर्घ स्वर आए तो दोनों मिलकर क्रमशः आ ई उ और री हो जाते हैं। इसके कुछ अन्य उदाहरण इस प्रकार है, कुछ अन्य उदाहरण भी आपको मिला है, जैसे महाधनाशय महाशय हो जाएगा, महीधन इंद्र महेंद्र हो जाएगा, पृथ्धन ऋण पितृण हो जाएगा और पृथ्वी धन ईस पृथ्वीस हो जाएगा, पृथ्वी धन ईस पृथ्वीस हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। है दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर है बूंद बूंद से घट भरे डॉट डॉट, सही विकल्प का चयन करके लोकोक्ति पूरी कीजिए। यहाँ पर है तो यहाँ पहला टपकत रीतो होय, बी घट भरे सो टपकत जाए, या नंबर सी घट भरे सो खाली होए, नंबर सी घट रितो होए। तो यहाँ पर दोस्तों बूंद बूंद से घट भरे, आगे का इसमें चार में से जो एक सही होगा वो यहाँ पर हो जाएगा नंबर ए टपकत रितो होए, अर्थात बूंद बूंद से घट भरे टपकत रितो होए, ये पूरी की पूरी लोकोक्ति हो जाएगी। यहाँ पर आप इसका एक्सप्लेन देख सकते हो, इसका अर्थ होगा थोड़ा थोड़ा करने से बड़े बड़े कार्य पूर्ण हो जाते हैं तथा थोड़ी थोड़ी हानि होने से एक दिन सारा काम बिगड़ जाता है। यानी आपको एक चीज जीवन में सीख भी लेनी है। अगर आप ये सोचते हो कि आज मैंने यार अपने जीवन का दो घंटे बर्बाद कर दिया है, कोई बात नहीं है, अगली बार हम ध्यान देंगे, तो याद रखना अगर आप अपने जीवन का दो दो घंटे बर्बाद कर रहे हैं तो यहां पर थोड़ी थोड़ी हानि करके आप एक दिन अपना पूरा काम बिगाड़ लेंगे, आप पुलिस की वर्दी भूल जाएं। ये दोस्तों आपने अगर पंद्रह मिनट भी अपना गवा दिया तो कोई बच्चा होगा जो पंद्रह मिनट में पंद्रह क्वेश्चन तैयार कर रहा होगा और हंड्रेड परसेंट अपना देकर के पुलिस की वर्दी आपके स्थान का लेकर चला जाएगा। आप बस देखते रह जाएंगे, फिर आप सोचेंगे यार मैं इतना मेहनत किया लेकिन क्या हो गया जो मुझे पुलिस की वर्दी नहीं मिली। दोस्तों हुआ कुछ नहीं, बल्कि ये कि आपने थोड़ी थोड़ी जो समय अपना गवा दिया, दूसरा बंदा उसी समय को संचित किया और उसी समय में जम के मेहनत किया। जब रात में आप सो रहे थे तो वो मेहनत कर रहा था, यही कारण है कि उसको वर्दी मिल गई, आपको नहीं मिली। इस बार इस बार कसम खाओ दोस्तों, अपने लिए नहीं अपनों के लिए, माता पिता के लिए, परिवार के लिए, परिवार में जो संकट है उसके लिए, बेरोजगारी का जो ठप्पा लगा है उसको हटाने के लिए वर्दी जरूरी हो गई है। और इस बार प्रण ले लीजिए, वर्दी लेकर रहेंगे किसी भी हालत में। Shri Ganesh academy आपका फुल सहायक है। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दो। पांच पांच छह छह मॉडल पेपर डेली आ रहे हैं, आप लगातार अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। हिंदी से कहीं भी कोई भी क्वेश्चन आएगा आपका नहीं फंसेगा, गारंटी देता हूं। अगला क्वेश्चन यहां पर आ जाता है, समझौता करना निम्नलिखित में से किस मुहावरा का अर्थ है? तो नंबर ए खाई पाटना, नंबर बी मुंह की खाना, नंबर सी कान भरना, या डी कान भरना। तो दोस्तों यहां पर कान भरना और कान भरना दो बार आ गया है तो इसको हटा दीजिए, इसका सही विकल्प हो जाएगा ए खाई पाटना। तो खाई पाटना मतलब होता है समझौता करना। यहां पर आप देख सकते हो, अगर आपसे यहां पर एक प्रकार से अगर आप चाहें तो अर्थ प्रयोग भी कर सकते हैं, जैसे रमेश और महेश में पुरानी दुश्मनी थी लेकिन राघव ने उनके बीच की खाई पाट कर बड़ा काम किया, अर्थात उनके बीच की समझौता करा दिया और बहुत बड़ा काम कर दिया, ठीक है। आगे यहां पर जो और भी आई है मुंह की खाना, उसका अर्थ होता है बुरी तरह हारना, और यहाँ पे कान भरना का अर्थ होता है शिकायत करना या चुगली करना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला है मन डाट डाट तो कठौती में डाट डाट, सही विकल्प चुनकर इस मुहावरे को पूर्ण करना है। दोस्तों बहुत ही फेमस मुहावरा है ये, हंड्रेड परसेंट आपके यूपीएसआई में आ सकता है, आपके UP POLICE CONSTABLE में आ सकता है। आप यहां पर देख सकते हैं कितनी बार ये पूछा गया है, 2017 में दो बार आया है। तो यहां पर दोस्तों आपको पता है ये फेमस है। नंबर ए चंगा और भला, नंबर बी चंगा या गंगा और गंगा, नंबर सी गंगा और चंगा, या नंबर डी भला और चंगा। तो दोस्तों आपको ये पता है मन में चंगा तो कठौती का, कठौती में गंगा होता है, तो यहाँ पे मन में चंगा, यहाँ पे चंगा होगा तो कठौती में गंगा यहाँ पर हो जाएगा, तो चंगा और गंगा आएगा जो कि बी विकल्प सही है, और यहाँ पे बी विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा और सही मुहावरा हो जाएगा मन चंगा तो कठौती में गंगा। और इसका अर्थ होता है यदि मन पवित्र हो तो घर ही तीर्थ स्थान होता है, अर्थात आपको कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है, गंगा स्नान करने की जरूरत नहीं है, अगर आपका मन पवित्र है तो घर में ही आप समझ लीजिए तीर्थ है आपका। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, फाइनली यहां पर एक क्वेश्चन है जो कि बहुत ही अच्छी है, निम्नलिखित में से अनुचित जोड़े को छाटिए। यहां पे अनुचित जोड़े को छाटना है। नंबर ए डंके की चोट पर, यहां पर आगे है स्पष्ट शब्दों में। नंबर बी जहर की पुड़िया जिसका अर्थ है धोखेबाज। नंबर सी ढेर करना अर्थात हरा देना, या डी तूती बोलना अर्थात विरक्ति होना। तो दोस्तों यहां पर अनुचित जोड़ा छाटना है, यहां पर तीन जो है बिल्कुल सही है, यहां पर डी जो है वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि तूती बोलना हम कहते हैं भाई उसकी तूती बोल रही है, अर्थात वो किसी ना किसी क्षेत्र में बहुत आगे है। जैसे कहते हैं हम कि क्रिकेट में विराट की तूती बोलती है, ठीक है, आ, सचिन जब आता था पिच में तो तूती बोलती थी। तो तूती बोलने का मतलब होता है दोस्तों विरक्ति होना नहीं, बल्कि तूती बोलने का अर्थ है धाक जमा जमना, ठीक है। जैसे मैक्सवेल ने दोहरा शतक मार दिया था तो कहते हैं भाई मैक्सवेल की तूती बोल रही है, इस समय जिस बॉलर को चाह रहा है उस बॉलर को दोहरा शतक मार रहा है, ठीक है। तो भाई बिल्कुल समझ लीजिए ऐसा होता है। विराट के लिए अगर आप लोग विराट को पसंद करते हो या रोहित शर्मा को पसंद करते हो, इस बार तो रोहित शर्मा को मुंबई इंडियंस ने हरा, हटा दिया, तो आप लोग एक लाइक जरूर करना बंदे के लिए, ठीक है। बाकी दोस्तों यहां पर आपको कहना चाहूंगा कि डंके की चोट पे वर्दी लेकर रहेंगे, पहले नंबर पे हमारी वर्दी होना चाहिए, बाकी दूसरी चीजें होनी चाहिए दिमाग में बाद में। अभी वर्दी चाहिए, वर्दी लेनी है, वर्दी की कसम खाओ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे दबाओ, लगातार रात आठ बजे रोज एक्टिव हो जाया करो। बहुत तगड़ी तगड़ी क्वेश्चन आप देख रहे हो कैसी है। आगे बढ़ते हैं, साहित्य के क्षेत्र में आप क्वेश्चन उठाते हैं। यहां पर दोस्तों एक पंक्ति दी गई है, मेरा मन अनंत कहां सुख पावे, जैसी उड़ जहाज को पंछी फिर जहाज पर आवे, कमल नयन को छाणी महातम और देव को ध्यावे। तो दोस्तों आपको इस पंक्तियों को पढ़ के उत्तर देना है। यहां पर पूछ रहा है कि इन पंक्तियों में जो कमल नयन आया है इसमें अलंकार कौन सा है। तो यहां पर दोस्तों नंबर ए रूपक है कि नंबर बी उपमा है या नंबर सी उत्प्रेक्षा है या नंबर डी श्लेष है। तो दोस्तों यहाँ पे कमल नयन में अलंकार कौन है, तो नयन को कमल के कमल यानी यहाँ पर कौन सा रूपक हो जाएगा। क्यों यहाँ पर रूपक होगा, यहाँ पर आप देख लीजिए कमल नयन में रूपक अलंकार है, जहां पर उपमेय को ही उपमान का रूप दिया गया है, यानी कमल वहां रूपक अलंकार होता है। कवि शब्दों में उपमेय उपमान जहां एक ही रूप कहा हुआ है, ठीक है। कमल नयन में नयन को कमल स्वीकार किया गया है, ये जो कमल है इसको क्या स्वीकार कर लिया गया है, कमल स्वीकार कर लिया गया है। और जब स्वीकार कर लिया जाता है यानी दोनों के भी बीच में थोड़ा भी फर्क नहीं छोड़ा जाता है तो वहां पे रूपक हो जाता है, यानी वो उसका रूप धारण कर लेता है। अगर थोड़ा भी अंतर रहता तो वो उपमा हो जाती, यानी नयन को कमल के समान उपमा दी जाती तो वहां पे उपमा अलंकार होता हो जाता। जनु जानो मन मानो ज्यों से ऐसा अगर शब्द आता तो उत्प्रेक्षा हो जाता, और शब्द एक अर्थ नहीं, यानी कि एक शब्द होता उसके कई अर्थ होते तो वहां पे श्लेष हो जाता। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे है रेखांकित पंक्ति में अलंकार कौन सा है, तो यहाँ पर जो ये पंक्ति आई है इसमें पूरे में अलंकार पूछ रहा है कौन सा है। तो दोस्तों एक बार फिर पढ़ लीजिए, जैसे उड़ जहाज को पंछी फिर जहाज पर आवे, कमल नयन को छाड़ी महात्म और देव को दावे। तो जैसे उड़ जहाज को पंछी, आप यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर देख सकते हो, आप यहाँ पे बताइए रूपक है या, आ, या उपमा है या उत्प्रेक्षा है या श्लेष है। तो अभी आपने कमल नयन में रूपक अलंकार देखा ही देखा, तो यहाँ पे फाइनली आपको देख सकते हो सी पे उत्प्रेक्षा है। ठीक है, उत्प्रेक्षा कैसे है पूरे लाइन में, यहाँ पर आप देख सकते हो जहां उपमेय में उपमान से भिन्नता होते हुए भी उपमान की संभावना की जाती है वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। इस अलंकार के वाचक शब्द है मनु जनु मानो जानो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा यहाँ पे है इसमें जानो आया होगा, ठीक सकते देख सकते हो जैसे आया है, ठीक है, जन जानो मन मानो जैसे आया है, ठीक है, और यहाँ पे आवे है पावे है, ठीक है, छाड़ देव को धावे, ठीक है, तो बिल्कुल यहाँ पर क्या हो जाएगा उत्प्रेक्षा अलंकार। ठीक है, यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, जहां गांठ तहां रस नहीं, यह जानत सब कोई में किस अलंकार का प्रयोग हुआ है। नंबर ए उपमा, नंबर बी यमक, नंबर सी श्लेष या नंबर डी अनुप्रास। तो याद रखना दोस्तों, यहां पर जहां गांठ, ये जो गांठ है इसका एक अर्थ नहीं है बल्कि डबल अर्थ निकलेगा। तहां रस नहीं, यह जानत है सब कोई। दोस्तों यहां पे कभी कहना चाहता है एक प्रकार से कि जब हम लोग गन्ना चूते हैं तो वहां पर देखिए गन्ने में थोड़ी थोड़ी गड़ेरी पड़ी रहती है जिसे हम गांठ कहते हैं बीच बीच में, और उस गांठ में रस नहीं होता है, हम उस गांठ को हटा देते हैं तब गन्ना चूते हैं। एक तो वो हो गया कि जहां पे गांठ है वहां रस नहीं है, ये सब कोई को पता है। एक दूसरी बात यह है दोस्तों कि किसी के बीच में मित्रता होती है तब मजा आता है, अगर उनके बीच में मित्रता नहीं है, प्रेम भाव नहीं है, तो वहां पे भी कोई किसी भी प्रकार का रस नहीं होता है और सब लोग आपस में बैर रखते हैं, बैर भावना रखते हैं, वहां पे भी कवि का संकेत जा रहा है। अर्थात एक शब्द से हमको डबल अर्थ मिल रहा है, और जब एक शब्द एक अर्थ अनेक होता है तो वहां पे श्लेष हो जाता है, इसलिए यहां पर श्लेष अलंकार हो जाएगा। ठीक है, यहां पर देख सकते हो एक शब्द के एक से अधिक अर्थ हो और एक से अधिक अर्थ प्रकटन में अपेक्षित हो। ठीक है, यहां पर गाढ़ का अर्थ यहां पर देख सकते हो एक तो गन्ने के लिए है और एक जोड़ के लिए है। ठीक है, एक प्रेम व रस के लिए है। ठीक है, आगे चलते हैं। यहां पर दोस्तों बहुत ही खतरनाक क्वेश्चन है जो कि आप लोगों को एक नंबर फिक्स कर देगा, हंड्रेड परसेंट आ सकता है। भारतीय शिक्षा पद्धति निम्न में से किस परंपरा से आरंभ होती है? तो दोस्तों सबसे पहले हमारे यहां कौन सी शिक्षा पद्धति होती थी वो पूछ रहा है। नंबर ए गुरुकुल परंपरा, नंबर बी आध्यात्मिक परंपरा, या नंबर सी राष्ट्रहित शिक्षा परंपरा, या नंबर डी एक गुरु शिष्य परंपरा। तो यहां पर दोस्तों आपको बताना है कि कौन सी परंपरा होती थी सबसे पहले भारतीय शिक्षा पद्धति कहां से स्टार्ट हुआ। तो दोस्तों ये सही विकल्प हो जाएगा ऑप्शन डी एक गुरु शिष्य परंपरा। हमारे भारतीय शिक्षा पद्धति जो है एक गुरु शिष्य परंपरा से आरंभ होती है, इस बात को याद रखना। गुरुकुल परंपरा बाद में आया, आध्यात्मिक परंपरा बाद में आया, राष्ट्रीय शिक्षा परंपरा बाद में आया। आगे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, असाध शब्द के आ उपसर्ग का क्या अर्थ है? तो दोस्तों यहाँ पर नंबर ए आधा, नंबर बी निषेध, नंबर सी पूरा या नंबर डी तक। तो यहाँ पर दोस्तों असाध शब्द जो है इसके आ उपसर्ग जो लगा है इसका सही अर्थ जो है वो हो जाएगा नंबर बी अर्थात निषेध। आ का निषेध लग गया यहाँ पर आधन साध यानी असाध, आ का तात्पर्य निषेध होता है, अतः आ उपसर्ग है, इसमें निर्मित अन्य शब्द हैं अथाह, अडिग, अलौकिक, अज्ञान। इस प्रकार ये, इस, ये ऐसे शब्द हैं जिसमें आ उपसर्ग लगा है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सी पत्रिका के संपादक महावीर प्रसाद द्विवेदी थे? तो दोस्तों याद रखना, नंबर ए है Brahma, number B Saraswati, number C Vishal Bharat या नंबर डी हिंदी प्रदीप। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन बी जो होगा जाएगा सरस्वती, ये बिल्कुल राइट हो जाएगा। और अगर आपसे पूछा जाता है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कितने सन में सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्यभार ग्रहण किया, तो 1903 में कब तक किया, तो 1920 तक किया, ठीक है दोस्तों, ये चीज ध्यान रखना है। और इनके बाद किसने किया अगर आपसे पूछा जाता है तो पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी ने किया, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपसे बात किया जाए हिंदी प्रदीप पत्रिका के संपादक की, तो हिंदी प्रदीप पत्रिका के संपादक रहे हैं बालकृष्ण भट्ट, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। और विशाल भारत जो पत्रिका है इसके संपादक बनारसी दास चतुर्वेदी रहे हैं, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सूरदास के गुरु थे number A Madhvacharya, number B Shankaracharya, number C Vallabhacharya या नंबर डी व्यासाचार्य। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, सूरदास के गुरु का नाम तो आप सभी को पता होना चाहिए, अगर नहीं पता तो एक बार आप लोगों को सोचना चाहिए यार, बिल्कुल नहीं पता कोई बात नहीं, Shri Ganesh academy चैनल में आपको पता चल जाएगा। यहाँ पर जो ऑप्शन सी है वल्लभाचार्य, वो बिल्कुल राइट हो जाएगा, सूरदास के गुरु का नाम वल्लभाचार्य था, ठीक है। आपसे ये भी पूछ सकता है कि सूरदास जी जो थे वो भक्ति काल के किस शाखा के थे, तो आपको भक्ति शाखा के दोस्तों ये सगुण काव्यधारा के थे, और सगुण काव्यधारा के अंतर्गत कृष्ण भक्ति शाखा और राम भक्ति शाखा आती है। अगर आपसे पूछा जाए फिर भी कौन से शाखा से थे, तो ये कृष्ण भक्ति शाखा के थे, ठीक है। इसके अलावा तुलसीदास के बारे में है तो राम भक्ति शाखा के थे, ठीक है, याद रखिएगा। अगर ज्ञान मार्गी शाखा का है तो कबीरदास थे, प्रेम मार्गी शाखा का है तो हमारे जो लिखे हैं जायसी, जायसी थे जिन्होंने हमारा लिखा है पद्मावत, ठीक है। आगे चलते हैं, लाइन पढ़िए कितना अच्छा है। हिमगिरी के उत्तुंग शिखर पर बैठ शिला की शीतल छाह डाट डाट, ये पंक्तियां किस काव्य रचना से है? दोस्तों ये बहुत तगड़ी लाइन है, याद रखना है। हिमगिरी के उत्तुंग शिखर पर बैठ शिला की शीतल छाह, ये पंक्तियां कहाँ की हैं? Number A Rashmirathi, number B Kamayani, number C Gunjan या नंबर डी साकेत। तो दोस्तों यहां पर इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा नंबर बी अर्थात कामायनी की है। तो दोस्तों यहां पर कामायनी के बारे में जान लीजिए। उक्त पंक्तियां कामायनी के प्रथम सर्ग चिंता की प्रारंभिक पंक्तियां हैं। छायावाद के बृहत्त्रयी में जयशंकर प्रसाद को स्थान दिया गया है, जहां इन्हें ब्रह्म संबोधित किया जाता है। तो दोस्तों याद रखना, जयशंकर प्रसाद को ब्रह्मा कहा जाता है, ब्रह्म कहा जाता है। इनकी काव्य कृतियां कौन कौन सी हैं? उर्वशी है, कामायनी है, वन मिलन है, प्रेमराज है, कानन कुसुम है, झरना है, आंसू है, लहर है आदि, ठीक है। ये चीज जरूर आप लोगों को याद कर लेना है। और ये जो पंक्ति थी इसको भी रट लीजिए, कामायनी के प्रथम सर्ग का है दोस्तों, और स्टार्टिंग पंक्तियां ही अच्छी। और प्रथम सर्ग का नाम क्या है? चिंता है, ये भी आ सकता है, याद रखना। प्रथम सर्ग का नाम क्या है? चिंता, ये याद रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर क्वेश्चन है, भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा संपादित पत्रिका इनमें से एक नहीं है, पहचानिए। तो सबसे पहले ऑप्शन है A Anand Kadambini, option B Harishchandra Manganese, option C Balabodhini या ऑप्शन डी कविवचन सुधा। तो दोस्तों यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए आनंद कादम्बिनी। ये दोस्तों संपादक इसके हैं प्रेमघन और बालाबोधनी जो है इसके भी भारतेंदु हरिश्चंद्र संपादक हैं। और ये जो बालाबोधनी है इसके बारे में क्वेश्चन आ सकता है, ये नारी के लिए विशेषकर उन्होंने संपादित किया था। हरिश्चंद्र ये जो मैग्नीज था दोस्तों अठारह में इसको इन्होंने संपादित किया था। ठीक आठ माह बाद ही यानी अठारह ईस्वी में इसका नाम बदल गया था, हरिश्चंद्र चंद्रिका हो गया था। और अठारह में इसी पत्रिका का नाम क्या हो गया था, नवोदिता हो गया था। ठीक है, याद रखना, हरिश्चंद्र मैग्नीज से इसका नाम हुआ हरिश्चंद्र चंद्रिका, उससे फिर नवोदिता हो गया। और ये जो कविवचन सुधा है 1870 ईस्वी में या ओ सॉरी अठारह ईस्वी में भारतेंदु हरिश्चंद्र ने इसका संपादन कार्य शुरू किया था इस पत्रिका का। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, इनमें से मैथिली शरण गुप्त की रचना कौन सी नहीं है? Number A Saket, number B Priya Pravas, number C Bharat Bharati या नंबर डी रंग में भंग। तो दोस्तों यहाँ पर जो ऑप्शन बी है प्रिय प्रवास, वो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये है दोस्तों हरि हरिऔध का, ठीक है, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध का। और याद रखना है प्रिय प्रवास के बारे में, ये खड़ी बोली का पहला महाकाव्य है। रंग में भंग दोस्तों ये जो कृति है मैथिली शरण गुप्त की सबसे पहली कृति है, ये भी याद रखना है। साकेत सबसे ज्यादा इनका दोस्तों लोकप्रिय है, भारत भारती में इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था, ये भी आपको ये सब चीजें थोड़ा ध्यान देना है, ठीक है। और यहां पर दोस्तों मैथिली शरण युग, मैथिली शरण गुप्त को आधुनिक युग का तुलसी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आधुनिक युग का तुलसी कहा जाता है। ये बहुत ही बहुत ही ज्यादा जरूरी क्वेश्चन है, ये भी आपको रखना है। आधुनिक युग का तुलसी किसे कहा जाता है, क्वेश्चन आ सकता है। तो दोस्तों आज के जितने भी क्वेश्चन थे हमने बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन किए हैं, उम्मीद है आगे भी हम लोग इससे भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन करेंगे। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो। वर्दी तो लेकर ही रहना है, तमाचा मारना है उनके चेहरे पर जो कहते हैं कि आपका बेटा कुछ नहीं कर पाएगा हमारे पिताजी से, ठीक है। दोस्तों हम अपने लिए नहीं, पिताजी के लिए, घर परिवार के लिए, दोस्त यारों के लिए, हमारे घर की जो विपत्ति है उसके लिए, ठीक है। घर में दोस्तों जो हमारी बेरोजगारी के ठप्पे लगे हैं उसके लिए नौकरी तो पाना हंड्रेड परसेंट तय है, लेना जरूरी है, रोजगार तो मिलना चाहिए। और ये वर्दी, वर्दी कोई रोजगार के लिए हम थोड़ी लेंगे, रुतबा होगा वर्दी में यार, रुत, रुतबा होगा भाई, जिधर चलेंगे उधर रुतबा पता चलेगा साला की पुलिस है भाई, वर्दी में रुतबा होती है, ठीक है। तो बिल्कुल दोस्तों आप लोग रुतबा तैयार रखिए, कायम रखिए, आपको वर्दी मिलेगी ही मिलेगी, तैयारी जारी रखिए। Shri Ganesh academy चैनल के साथ में मिलते हैं नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय हिंद।